नमस्कार, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको rishi panchami ki kahani सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। एक साहू साहूकारनी थे। साहूकारनी रजस्वला होकर रसोई के सब काम करती थी। कुछ समय बाद उसके एक पुत्र हुआ। समय बीता, पुत्र बड़ा हो गया और विवाह योग्य हो गया तो साहूकार ने अपने पुत्र का विवाह कर दिया। साहूकार ने अपने घर एक ऋषि महाराज को भोजन पर बुलाया। ऋषि महाराज ने कहा, मैं बारह वर्ष में एक बार खाना खाता हूँ। पर साहूकार ने महाराज को मना लिया। साहूकार ने अपनी पत्नी से कहा, आज ऋषि महाराज भोजन पर आएंगे। उस समय स्त्री रजस्वला थी। उसने भोजन बनाया और ऋषि को भोजन परोसा। भोजन परोसते ही भोजन कीड़ों में बदल गया। यह देख ऋषि ने साहूकार साहूकारनी को श्राप दे दिया कि तू अगले जन्म में कुतिया बनेगी और तू बैल बनेगा। साहूकार ने ऋषि के पांव पकड़ बहुत विनती की। तब ऋषि ने कहा, तेरे घर में ऐसी कोई वस्तु है क्या जिसको तेरी पत्नी की नजर नहीं पड़ी, नहीं छुआ हो? तब साहूकार ने छींके पर दही पड़ा था, वह ऋषि को पिलाया। ऋषि हिमालय पर तपस्या के लिए चले गए। साहूकार साहूकारनी की मृत्यु हो गई। श्रापवश साहूकार बैल बन गया और साहूकारनी कुतिया बन गई। दोनों अपने बेटे के घर पर रहने लगे। साहूकार का बेटा बैल से बहुत काम लेता और खेत जोतता, खेत की सिंचाई करता, कुतिया घर की चौकीदारी करती। एक वर्ष बीत गया। उस लड़के के पिता का श्राद्ध आया। श्राद्ध के दिन अनेक पकवान बनाए, खीर भी बनाई थी। एक उड़ती हुई चील के मुंह का सर्प उस खीर में गिर गया। यह वहां बैठी कुतिया ने देख लिया। कुतिया ने सोचा, यदि इस खीर को लोग खाएंगे तो वह मर जाएंगे। तो कुतिया ने उस खीर को जूठा कर दिया। खीर को जूठा करते हुए उसकी बहू ने उसे देख लिया। तब क्रोध में आकर बेटे बहू ने उस कुतिया को बहुत मारा। जब रात हुई तो कुतिया बैल के पास जाकर रोने लगी और बोली, आज तुम्हारे श्राद्ध था, बहुत पकवान मिले होंगे। तब बैल ने कहा, आज खेत पर बहुत काम था और खाना भी नहीं मिला। कुतिया ने भी अपनी आप बीती बताई और कहा, आज बेटे बहू ने बहुत मारा। यह सारी बातें बेटे ने सुन ली। बेटे ने बहुत बड़े बड़े ऋषि मुनियों को बुलाया। ऋषि मुनियों को सारी बात बताई। तब ऋषि मुनियों ने कहा, तुम्हारे यहाँ जो कुतिया है वह तुम्हारी माँ है और बैल रूप में तुम्हारे पिता हैं।
तब लड़के ने माता पिता को इस योनि से किस प्रकार मुक्ति मिलेगी, इसका उपाय पूछा। तब ऋषियों ने कहा, ऋषि पंचमी को ऋषियों का पूजन कर उस ब्राह्मण भोज का पुण्य इन्हें मिले तथा ऋषिगण अपना आशीर्वाद इन्हें दें। तो व्रत के पुण्य से तुम्हारे माता पिता इस योनि से मुक्त होकर स्वर्ग में स्थान प्राप्त करेंगे। उसने ऐसा ही किया और स्वर्ग से विमान आया और उस लड़के के माता पिता को मोक्ष प्राप्त हुआ। तो हे भगवान, जिस प्रकार आपने उनको मोक्ष दिया, वैसे ही सबको देना, सबके मन की मुराद पूरी करना। जय हो भगवान की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।